फ्रेंड्स, इस सेशन में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। फ्रेंड्स, यदि आप भी चाहते हैं IRCTC का अकाउंट बनाना, आपके पास भी अभी तक IRCTC का अकाउंट नहीं है, यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जानेंगे पूरा प्रोसेस की क्या है पूरा प्रोसेस आपके जो भी IRCTC है उसका अकाउंट जनरेट करने का, रजिस्टर्ड करने का। फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है, लेकिन अभी क्या है कि प्रोसेस पहले से कुछ इसमें चेंज हो चुका है और नई चीज़ें इसमें ऐड हो चुकी हैं और थोड़ा सा इसका इंटरफेस भी बदल चुका है, जो कि सारा नया प्रोसेस हम इसी वीडियो में कवर करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, एक और बात मैं बताना चाहूँगा कि फ्रेंड्स IRCTC से अब तो आप एक ही अकाउंट से आप अपना फ्लाइट का टिकट, IRCTC का रेलवे टिकट या फिर बस टिकट या फिर इससे रिलेटेड जितने भी सर्विसेज हैं IRCTC की तरफ से प्रोवाइड हो रही है या फिर आगे और भी प्रोवाइड होंगी, आप केवल एक ही बार आपको रजिस्ट्रेशन करना है, एक ही यूजर आईडी और एक ही पासवर्ड रखना है और सारी सुविधाओं को आप एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, जान लेते हैं अपना पूरा प्रोसेस कि नया प्रोसेस के तहत आप कैसे अपना जो भी यूजर आईडी है और पासवर्ड है कैसे क्रिएट कर सकते हैं और नया अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं।
इसके लिए सबसे पहले गूगल ओपन कर लेंगे और यहाँ पे हम टाइप करेंगे IRCTC। फ्रेंड्स, यहाँ पे IRCTC की वेबसाइट पे जाना है। आप देख सकते हैं W W W dot I R C T C dot C O dot in, आपको इस वेबसाइट पे चले जाना है। फ्रेंड्स, अभी वेबसाइट जब से अपडेट हुई है उसके बाद से प्रोसेस थोड़ा सा चेंज हो गया है। नया प्रोसेस हम इसी वीडियो में जानेंगे कि नए प्रोसेस से कैसे आपको अपना नया अकाउंट ओपन करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ओके कर देंगे। देखिए, यहाँ पे लॉगिन के ठीक बगल में रजिस्टर्ड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आपको रजिस्टर पे सेलेक्ट कर देना है। फ्रेंड्स, जैसे ही आप रजिस्टर पे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा क्रिएट your account. अब फ्रेंड्स, यहाँ पे नया अकाउंट आप बना सकते हैं। देखिए, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक यूजर आईडी ऑटोमेटिक आ गया है, ये सिस्टम से ट्रैक कर लिया इसने। तो फिलहाल में मैं इस यूजर आईडी को हटा देता हूं क्योंकि यहाँ पे वो ही यूजर आईडी आप एंटर कर सकते हैं जो कि किसी ने नहीं लिया हो अभी तक। फिलहाल में अभी बाय the way ये जो भी यूजर आईडी हमने एंटर किया है या फिर ऑटोमेटिक हो गया है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है नॉट अवेलेबल। तो यहाँ पे यदि आप भी कोई यूजर आईडी बनाते हैं और वो नॉट अवेलेबल दिखाई दे रहा है तो आप समझ जाइए कि वो यूजर आईडी किसी ने ले लिया है, आप दूसरी यूजर आईडी यहाँ पे ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एंटर कर लिया है, जैसे कि मैंने यूजर आईडी यहाँ पे दिया है काशी एच आर एस। अब देखिए, ये यूजर आईडी अवेलेबल होगा हंड्रेड परसेंट। क्यों? क्योंकि हमने डिफरेंट यूजर आईडी एंटर किया। देखिए यहाँ पे रेड अलर्ट कुछ भी नहीं आया, तो आपको कुछ शॉर्टकट कोड लगा देना है यहाँ पे। अब कुछ लोग पूछेंगे क्या सर नया नाम का ही केवल लिखना है? नहीं, नाम के अलावा भी कुछ भी लिख सकते हैं। यूजर आईडी है वो एक यूनिक आईडी होती है जो कि किसी और ने न लिया हो, वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। और देखिए, ऐसा ही एंटर करना चाहिए आपको कि जो कि याद भी रख सकें, यानी आपके लाइफ से रिलेटेड ही होना चाहिए। तो फिलहाल मैं यहाँ पे मैंने काशी एच आर एस रख दिया है।
और यहाँ पे रेड अलर्ट नहीं आ रहा है, इसका मतलब कि ये यूजर आईडी हमें बड़े ही आसानी से मिल जाने वाला है। यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर कर लेना है, जो भी आपको पासवर्ड रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड, सेम पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। और उसके बाद से यहाँ पे प्रिफरेड लैंग्वेज, जो भी आप लैंग्वेज चूज करना चाहते हैं वो यहाँ पे चूज कर लीजिए। तो हिंदी और इंग्लिश दो ऑप्शन दे रहा है, तो अभी फिलहाल में हम इंग्लिश ही चूज करने वाले हैं। और उसके बाद से यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चंस आएगा। देखिए सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपको हेल्प करेगा जब आप अपना अकाउंट का कुछ भूल गए हैं, पासवर्ड वगैरह रीसेट करना है, आ, कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ करना है आपको कि ये आपका ये अकाउंट है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प आता है। तो यहाँ पे सिक्योरिटी जो क्वेश्चंस है वो आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिए और उसका आंसर भी आपको यहाँ पे देना है, टाइप करना है कि ये जो भी आपने यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चंस इनमें से चूज किया आपने, जो भी यहाँ पे शो हो रहे हैं इनमें से जो आपने चूज किया है तो उसका आप आंसर क्या देना चाहते हैं। आंसर तो आप कुछ भी दे सकते हैं, लेकिन आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहला जो भी बेसिक डिटेल था वो हमने फिल कर लिया है। ये देखिए ये पूरा स्टेप तीन स्टेप में ये पूरा क्लियर होगा। उसके बाद से आपको पर्सनल डिटेल यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा, उसके बाद से एड्रेस एंटर करना पड़ेगा और उसके बाद से आपका प्रोसेस क्लियर हो जाएगा। तो हालांकि पहला प्रोसेस जब हमारा क्लियर हो चुका है, पहला फॉर्म हमने भर लिया है, उसके बाद से यहाँ पे कंटिन्यू कर देंगे। यदि फ्रेंड्स आपको लगता है कि नहीं बेसिक डिटेल में कुछ चेंज करना तो यहाँ से भी सेलेक्ट करके जा सकते हैं और यहाँ पे बैक भी कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं कि दूसरे स्टेप में हम आ चुके हैं। दूसरे स्टेप में आपको पर्सनल डिटेल में क्या क्या फिल करना, आपको नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम एंटर करना है। देखिए मिडिल नेम और लास्ट नेम ऑप्शनल है, यदि नहीं है आपका तो नहीं भरना पड़ेगा, कोई इशू नहीं है, लेकिन फर्स्ट नेम में आपको फिल करना अनिवार्य है। फ्रेंड्स ये जो भी आप नेम यहाँ पे आपको फिल करना है एज पर योर आधार आपको फिल करना है, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन भी देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स यदि आप एज पर आधार नहीं फिल करते हैं तो आपका आधार कार्ड लिंक नहीं हो पाएगा, आधार कार्ड से ये वेरीफाइड नहीं हो पाएगा। फ्रेंड्स जो भी आधार कार्ड के बेनिफिट्स है वो काफ़ी सारे हैं, पिछले वीडियो में मैंने बताया था डिटेल में, वो वीडियो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करके देख सकते हैं। फ्रेंड्स उसके बाद से आपको व्यवसाय चूज कर लेना है, आपका व्यवसाय क्या है, आप प्राइवेट नौकरी करते हैं, गवर्नमेंट नौकरी करते हैं, सेल्फ हैं या फिर स्टूडेंट हैं, अदर हैं, वो आप चूज कर सकते हैं, गवर्नमेंट है, पब्लिक है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे मैं प्राइवेट चूज कर लेता हूँ। और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे चूज करना है। देखिए डेट ऑफ बर्थ भी आपको, आपको एज पर डॉक्यूमेंट ही करना है, आपको जो भी आपके आधार कार्ड में वो ही यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। उसके बाद से मैरिड अनमेरिड, यदि मैरिड है तो मैरिड कर लीजिए, अनमेरिड है तो अनमेरिड कर लीजिए। बाकी यहाँ पे बाई डिफॉल्ट इंडिया है, यदि आप किसी और कंट्री से हैं तो यहाँ चूज कर सकते हैं, फिलहाल में हम इंडिया ही रहने देते हैं। उसके बाद से मेल फीमेल जो भी आपका जेंडर है वो सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी आपका एंटर कर लेना है, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर एंटर कर लेना है। फ्रेंड्स ध्यान रहे कि जो भी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप एंटर करेंगे दोबारा किसी और अकाउंट में यूज नहीं कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पे ओरिजिनल अकाउंट अपना खुद का बना रहे हैं, पर्सनल अकाउंट, तो यहाँ पे ठीक ठीक अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर एंटर कर लीजिए। फ्रेंड्स दोबारा से यदि आप करना चाहेंगे तो ये दोबारा से मोबाइल नंबर ये वाला सेम वाला यूज नहीं होगा, कोई और मोबाइल नंबर यहाँ पे यूज कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। चेंज कैसे करना है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, इसका डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया हुआ है, वो भी आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। फ्रेंड्स उसके बाद से यहाँ पे सेलेक्ट ए नेशनलिटी आपको देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे नेशनलिटी आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे मैं इंडियन सेलेक्ट करने वाला हूँ क्योंकि ये जो भी एम्प्लॉय हैं ये इंडिया के रहने वाले हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेकेंड स्टेप में भी हमने पर्सनल डिटेल सारा फिल कर लिया है। उसके बाद से यहाँ पे कंटिन्यू कर देंगे। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे एड्रेस वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना है, ये भी एज पर डॉक्यूमेंट ही आपको फिल करना है सब कुछ। यहाँ पे यदि आपका जो ऑफिस एड्रेस है वो यदि सेम है तो यस कर दीजिए, अन्यथा फ्रेंड्स यदि सेम नहीं है तो आप यहाँ से नो कर दीजिए। नो करेंगे तो आपको एक और एड्रेस फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना ऑफिस, जो भी आपका ऑफिस है जहाँ पे आप काम करते हैं वो वहाँ का एड्रेस लिख सकते हैं। फ्रेंड्स हालांकि यहाँ पे आप यस कर दीजिएगा क्योंकि इससे ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं होता है, ये परमानेंट एड्रेस ही रहने दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि करेंट एड्रेस भी एंटर करें तो यहाँ पे नो करके करेंट एड्रेस भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे हमने सारा डिटेल फिल कर लिया है। देखिए स्ट्रीट लाइन ऑप्शनल है, जो भी ऑप्शनल है उसे आप छोड़ सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जो ऑप्शनल नहीं है वो आपको फिल कर लेना है। यहाँ से अब बिहार ऑटोमेटिक आ जाएगा, जो भी आप यहाँ पे पिन कोड डालेंगे तो यहाँ पे स्टेट ऑटोमेटिक ले लेगा। उसके बाद से आपको अपना जो भी सिटी है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा और जो भी आपका यहाँ पे पोस्ट ऑफिस है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा, मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा। फ्रेंड देखिए हमने सारा डिटेल फिल कर लिया है। उसके बाद से हम यहाँ पे I am not a robot पे सेलेक्ट करने वाले जा रहा है कि आप रोबोट हैं या नहीं है, तो I am not robot पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन दिखाई दे रहा है, यहाँ से आपको टर्म एंड कंडीशन पे भी सेलेक्ट कर लेना है यदि आप एग्री हैं तो। उसके बाद से यहाँ पे रजिस्टर कर देंगे। देखिए यहाँ पे जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे तो यहाँ पे एक कंफर्मेशन मैसेज आ जाएगा। अब कंफर्मेशन मैसेज में आपसे कहा जा रहा है कि जो भी आपकी ईमेल आईडी है और जो भी मोबाइल नंबर है, वेरीफाइड फर्स्ट लॉगिन, जब भी आप पहली बार लॉगिन करेंगे तो ये वेरिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी। Please ensure email ID and mobile number is correct. आप वेरीफाई कर लीजिए कि आपका जो भी आपने ईमेल आईडी दिया है और जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया है वो करेक्ट है। करेक्ट नहीं है तो आप कैंसिल करके उसको करेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो एनआरआई है, एनआरआई पर्सन है, उनको यहाँ पे कुछ चार्ज पे करना पड़ सकता है। अब फ्रेंड्स यदि आप एग्री हैं तो यहाँ से ओके कर दीजिए। फ्रेंड्स जैसे ही हम ओके करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा thank you, you have been successfully registered. आपका जो भी अकाउंट है बिल्कुल सफलतापूर्वक रजिस्टर्ड कर लिया गया है। आपका यूजर नाम देखने को मिल जाएगा, जो भी यूजर आईडी है, और वो यूजर आईडी आपको ध्यान रखना है और ये कहीं नोट भी कर लेना है। वैसे तो मेल आईडी पे भी आ जाती है आपके।
तो इसी से आपको बार बार लॉगिन करना है। वेरीफाई योर मोबाइल नंबर, आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको वेरिफिकेशन करना है। देखिए click here for login to activate your account. देखिए यहाँ से आपको अपना जो भी आपने अकाउंट अभी भी बनाया है उसे वेरीफाई करना पड़ेगा और एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो क्लिक here कर लेते हैं और लॉगिन पेज पे चले जाते हैं। देखिए हम यहाँ पे लॉगिन पेज पे दोबारा से आ चुके हैं। अब यहाँ पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन जैसे ही आप करेंगे तो उसके बाद से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, आपको यूजर आईडी आपको फिल करना है, पासवर्ड फिल करना है और उसके बाद जो भी एक कैप्चा दिख रहा है वो एंटर करना है और उसके बाद से साइन इन कर देना है। फ्रेंड्स यहाँ पे हमने यूजर आईडी और सब पासवर्ड सब कुछ एंटर कर लिया है, कैप्चा भी एंटर कर लिया। उसके बाद से यहाँ पे साइन इन करेंगे। देखिए फर्स्ट टाइम आप साइन इन करेंगे ना तो देखिए यहाँ पे वेरिफिकेशन मांग रहा है, mobile number and email ID verification process. अब ये एक बार ही करना होता है आपको, एक बार यदि आपने वेरीफाई कर लिया तो बार बार ये ऑप्शन नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे मोबाइल नंबर नॉट वेरीफाइड लिख रहा है, ईमेल आईडी नॉट वेरीफाइड लिख रहा है। तो देखिए यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल विथ ओटीपी पे आपको सेलेक्ट करना है। मोबाइल नंबर एडिट भी कर सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। देखिए ये जो भी ओटीपी है वो आपके मोबाइल नंबर पे सेंड कर दिया गया है। अब आपको यहाँ पे एंटर करना है और उसके बाद से सबमिट कर देना है। फ्रेंड्स ईमेल आईडी वेरिफिकेशन के लिए आपको वेरीफाई ईमेल आईडी पे सेलेक्ट कर देना है। जैसे ही आपको करेंगे तो ईमेल आईडी पे एक ओटीपी चला जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे ईमेल आईडी पे भी ओटीपी आ चुका है। अब हमने ओटीपी भी एंटर कर लिया। उसके बाद सबमिट द ओटीपी कोड पे सेलेक्ट कर देंगे। देखिए क्लिक here करके दोबारा से मंगा सकते हैं यदि आपको नहीं रिसीव हुआ है तो। हालांकि हमारे पास रिसीव हो गया था। आप देखिए वेरीफाई भी हो चुका है। देखिए congratulation, email ID verified, mobile number verified, दोनों चीज यहाँ पे वेरीफाइड हो चुका है। आप देख सकते हैं your account is verified successfully, click here to log in again. अब दोबारा से आप लॉगिन पर जाएंगे। अब देखिए अब डायरेक्ट आपका जो भी IRCTC का अकाउंट है वो ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स हम दोबारा से IRCTC के लॉगिन पेज पे आ चुके हैं। देखिए यहाँ पे लॉगिन का अब ऑप्शन देखने को मिल रहा है। लॉगिन के ऑप्शन पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है, वो आपको एंटर कर लेना है। जो भी ये कैप्चा है वो एंटर करना है। यहाँ से आप रेफरेंस भी कर सकते हैं अगर कैप्चा में कोई दिक्कत लग रही है आपको तो, और उसके बाद से साइन इन कर लेना है। फ्रेंड्स हमने सब कुछ एंटर कर लिया है, उसके बाद साइन इन करेंगे। देखिए अब यहाँ पे जो वेरिफिकेशन आ रहा था वो वेरिफिकेशन नहीं आएगा, डायरेक्ट आपका अकाउंट ओपन होगा और उसके बाद से अब यहाँ से आप टिकट बुक कर पाएंगे बड़े ही आसानी से, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। देखिए यहाँ लॉगिन हो चुका है, आप देख सकते हैं ऊपर आपका नाम आ जाएगा और देखिए अभी नो अपकमिंग जर्नी आपका शो कर रहा है आपके अकाउंट में, क्योंकि आपने अभी तक कोई टिकट तो बुक किया नहीं है। व्यू ऑल जर्नी कर सकते हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी ट्रांजेक्शन वगैरह नहीं किया। यहाँ पे नो लास्ट ट्रांजेक्शन दिख रहा है। तो फ्रेंड्स I hope कि यह वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। आप समझ पाए होंगे कि नए वेबसाइट पे नए तरीके से आप अपना जो अकाउंट है IRCTC का वो कैसे बड़े ही आसानी से बना सकते हैं। फ्रेंड्स इस जो भी अकाउंट है इसका उपयोग आप बस टिकट, फ्लाइट टिकट सब में बुक करने के लिए यूज कर सकते हैं। होटल टिकट, जो भी IRCTC की तरफ से सर्विसेज अवेलेबल होंगी आने वाले समय में भी, वो आप सेम एक ही यूजर आईडी से आप सब कुछ एक्सेस कर पाएंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आप और क्या क्या जानना चाहते थे जो कि मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर पाया, वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं जल्द से जल्द देने का प्रयास करूंगा। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड और भी ज़्यादा वीडियो देखने के लिए चैनल पर विजिट कर सकते हो, वहाँ पे काफ़ी सारे वीडियोज के लिंक देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।